हेलो बच्चों, तो इस वीडियो में आपको आपके सेकंड ईयर के क्वेश्चन पेपर देखने को मिलेंगे। तो ये आप स्क्रीन पे देख सकते हो कि ये सब्जेक्ट कोड लिखे हुए हैं। इनके क्वेश्चन पेपर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। आप अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग उनको देख लेना कौन से आपके सब्जेक्ट है। मैथ्स है, केमिस्ट्री है, फिज़िक्स है, कंप्यूटर है, जो भी है उनको आप देखें और डाउनलोड करके अपने पास रख लें। फिर उनको अच्छी तरह से जो क्वेश्चन आए हैं उनको अच्छी तरह से पक्का कर लें। और क्या करना है आपने, इस साल के क्वेश्चन पेपर देखने हैं, पिछले साल के क्वेश्चन पेपर देखने हैं। पिछले साल के क्वेश्चन पेपर की वीडियोस भी हैं, प्लेलिस्ट देख लेना, BSc 2nd year videos उसमें होंगी। और साथ में आपने जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन वाली वीडियोस बनाई है उनको देखना है। बस इतना करना है आपने, ज़्यादा क्वेश्चन पेपर भी नहीं देखने होते। कुछ बच्चे बड़ा भारी एनालिसिस करते हैं क्वेश्चन पेपर का, इतना भी नहीं करना होता, फिर हो जाते हैं पजल, ये आएगा वो आएगा। कुछ जो बुक है उसको पढ़ा करो और क्वेश्चन पेपर एक या दो साल के देखा करो और हो गया। और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो है उनको अच्छी तरह से किया करो। और एक और बात कि जब टेंटेटिव शीट आती है आपकी डेट शीट, तो उसको ना चेंज करवाया करो। एक आधी छुट्टी हो या एक आधी ना हो तो ऐसा किया करो, जब डेट शीट आती है तो खुद जाया करो। ऐसा मत सोचा करो कि दूसरा जाएगा कोई बोलने, खुद जाया करो और प्रिंसिपल से लिखवाया करो एप्लीकेशन की चेंज करवाए डेट शीट को। फिर ऐसा है कि आपके कॉलेज के बच्चों ने बोला होगा, दूसरे कॉलेज के बच्चों ने बोला होगा, काफ़ी कॉलेजेस के बच्चों ने बोला होगा, फिर जो है वो डेट शीट चेंज हो जाएगी। ऐसा है कि एक दो छुट्टी मिल जाती है पढ़ने को, नहीं तो फिर ज़्यादा प्रेशर पड़ जाता है पढ़ने का। और एक और बात कि जो फिजिक्स स्किल का जो मैंने बताया है उसमें जो वीडियोस हैं उसमें मैंने इस तरह से बताया कि जिन्होंने पांच क्वेश्चन करने हैं तो वो इतने चैप्टर कर ले। अब जिन्होंने थोड़ा कम करना होगा, मतलब थोड़े कम मार्क्स का करना है, तो वो फिर एक आधा चैप्टर कम कर दे। लेकिन जिन्होंने पांच क्वेश्चन करने हैं तो उनके लिए मैंने बता दिया कि इतने कर आपको चैप्टर पढ़ने चाहिए इतने क्वेश्चन के लिए। और जो मैथ का होता है ना, जो स्टार लगाए होते हैं, जो भी मैंने टिक लगाए होते हैं ना बुक में, उनको अच्छी तरह से किया करो और बाकी क्वेश्चन भी प्रैक्टिस कर लिया करो। ऐसा मत सोचा करो कि जो स्टार टिक लगाए हैं वो ही करने हैं, वो मैंने अपने लिए लगाए हुए थे अपने टाइम में। और ऐसे भी जो मतलब पुराने क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन आते हैं तो वो भी मैंने स्टार वगैरह लगा दिए हैं वो, तो वो पुराने क्वेश्चन पेपर के क्वेश्चन हैं इंपॉर्टेंट जैसे, तो वो तो पक्के करने हैं, लेकिन बाकी भी कर लिया करो एक्सरसाइज के अकॉर्डिंग।
और एक इंपॉर्टेंट बात कि स्किल की बुक तो लो ही लो। कुछ बच्चे ऐसा करते हैं, पेपर है उसके दो दिन पहले बोलते हैं मुझे कि बुक के पीडीएफ दो। मतलब सिर्फ 200 या 150 की बुक नहीं खरीदी जा रही आपसे पढ़ने के लिए, पेपर आपने देने हैं, दूसरे बुक देंगे आपको पढ़ने के लिए। और पूरे साल क्या करते हैं वो वैसे बच्चे, उनको क्या कभी रात को सोते वक्त भी नहीं आती याद कि हमने पेपर भी देने हैं मार्च में, हमारे पास बुक ही नहीं है, टेंशन ही नहीं होती, खुद मज़े में रहते हैं, फिर लास्ट में लगते हैं बुक बुक करने, फिर क्या होगा। तो इसीलिए मैं बोलती हूँ अपनी बुक लिया करो और अच्छे से पढ़ो। जो ऐसे बच्चे कंजूसी भी करते हैं ना बुक्स लेने में, उनकी भी सप्लियाँ फंसती हैं फिर बाद में। ये जो कंजूसी है ना ये बुरी होती है ज़्यादा करना, पढ़ाई के मामले में तो कभी कंजूसी करनी ही नहीं होती। और जो है अपने अपना ज़्यादा फोकस जो CHEM 201 है और अलजेब्रा, वेव्स एंड ऑप्टिक्स, ये तीन सब्जेक्ट हैं, इनमें बच्चों की बहुत सप्लियाँ आती हैं, तो इनको आप बहुत अच्छे से करें इन सब्जेक्ट को कि आपकी सप्ली ना आए इसमें।